हे एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKiRasoiBySJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं पत्ता गोभी की सब्जी, वो भी बहुत ही झटपट कुकर में बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, सब्जी बनाने के लिए एक प्याज, तीन से चार आलू, दो टमाटर और तीन सौ ग्राम पत्ता गोभी है, एक कप फ्रेश मटर है। सारे चीज़ को धो करके साफ़ करके काट लिए हैं सब्जियों को। अब यहाँ पे थोड़ा मसाला तैयार कर रहे हैं। तो तीन हरी मिर्च, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और हरा लहसुन कुछ है तो इसके पत्ते को भी लिए हरे लहसुन लहसुन के। तो आपके पास अवेलेबल हो तो ज़रूर डालें, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, इस टाइम हरा हरा लहसुन बहुत आ रहा है मार्केट में। तो इस सब्ज़ी में बहुत ही टेस्टी लगेगा ये, तो इसलिए काट करके सारे चीज़ को डाल देंगे ताकि ये अच्छे से पीस जाए। थोड़ा सा इसको दरदरा पीस लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि दरदरा एकदम पीस कर तैयार हो चुका है। अब चलते हैं गैस के साइड। तो यहाँ पर कुकर लिए हुए हैं। तो जी फ्रेंड्स, यहाँ पर कुकर में ही आज सब्जी बनाएंगे, झटपट बनाएंगे, बहुत ही ऐसे झटपट सब्जी बन जाती है। तो यहाँ पे दो चम्मच तेल लिए हुए हैं, आधा चम्मच पंचफोरन है। तो यहाँ पे जीरा वगैरह का यूज नहीं करेंगे, आज पचफोरन में ही सब्जी बनाएंगे। तो पचफोरन के थोड़ा सा चटक जाने पर, कलर आ जाने पर यहाँ पर प्याज लिए हुए हैं। एक प्याज को बारीक काट करके थोड़ा लंबे लंबे स्लाइस में इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। और यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम है, मीडियम फ्लेम पे ही प्याज को भुने अच्छी तरह से। उसके बाद जो पत्ता गोभी काट कर रखे हुए थे इसे भी डाल देंगे। इसी स्टेज पर डाल करके भून लेंगे थोड़ा सा नरम होने तक पत्ता गोभी को। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से सब्जी आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत झटपट भी बनती है और स्वादिष्ट भी बनती है। तो आपको अगर सुबह की भाग दौड़ में जल्दबाजी हो तो ये तरीका आपके लिए बेस्ट है। मैं हमेशा कुकर में ही सब्ज़ी बनाती रहती हूँ, तो मैं सोची हूँ कि आप लोग के साथ भी इसे शेयर कर दूँ एक बार। तो कुकर के ढक्कन को ऊपर से ही ढक करके सीटी नहीं लगाए हैं, इसे थोड़ा सा नरम होने तक ढक ढक करके पका लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं, क्योंकि कुकर में हमें पकाना है, सीटी लगाना है। तो पहले ही सब्जी को जितना भी भुनना है आपको इसी टाइम भुनना होगा। और कटा हुआ आलू मिला करके आलू के साथ भी थोड़ी देर तक भुनेंगे तो तीन से चार मिनट में अच्छी तरह से सब्ज़ी भुनकर तैयार हो जाएगी। तो जैसा कि देख सकते हैं, पहले पत्ता गोभी को नरम होने तक एकदम अच्छे से भून लें, उसके बाद ही आलू ऐड करें। तो आलू के साथ भी दो तीन मिनट तक इसको भून देंगे। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई रखें, हाई फ्लेम पे ही भुनेंगे ताकि सब्ज़ी में थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर भी आएगा। तो यहाँ ढक करके आलू को भी दो से तीन मिनट तक भून लिए हैं और गैस का फ्लेम हाई है, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ आपको। तो यहाँ पर डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, कुछ मसाले डाल रहे हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, डाल करके जो दरदरा पिसे हुए हैं, हरी मिर्च वगैरह, वो भी इसी स्टेज पर डाल करके सारे चीज़ मिला देंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देखेंगे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं किए हैं, बस बेसिक मसालों के साथ ही इस सब्ज़ी को बनाए हुए हैं। और यहाँ पर दो टमाटर है जिसको बड़े बड़े टुकड़े में काट लिए हैं तो टमाटर को भी इसी स्टेज पर डाल देंगे। अच्छी तरह से डाल करके सारे मसालों को यहाँ पे भून देंगे। स्वादानुसार नमक या वन टीस्पून नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। मटर को भी डाल देंगे। मटर को डाल करके सारे चीज़ मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक फिर वापस से भून लेंगे। तो जैसा कि फ्रेंड्स मैं बता चुकी हूँ कि जितना भुनना होगा आप इसी स्टेज पर भून सकते हैं, क्योंकि बाद में तो सब्ज़ी भुनेगी नहीं, सीटी लगाना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि सब्ज़ी आज मैं सूखी बना रही हूँ, लटपटी नहीं, ग्रेवीदार अगर आपको सब्ज़ी बनाना है थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। बाकी मैं आज थोड़ा सा सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी। तो यहाँ पे ढक करके देख सकते हैं कि पकाए हैं दो से तीन मिनट तक, मसाले अच्छे तरह से भुन चुके हैं और सारे चीज़ को चला करके अच्छे से मिला लेंगे। और तीन से चार बार ऐसे ही ढक ढक करके इसको भुनना है। जब अच्छी तरह से मसाले भुन जाएँगे उसके बाद ही सीटी लगाएँगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला, एक चम्मच अमचूर पाउडर खट्टे टेस्ट के लिए। तो अमचूर पाउडर आप ज़रूर यहाँ पे ऐड करें। अगर आपके पास अमचूर पाउडर ना हो तो एक नींबू का रस भी यहाँ पर डाल सकते हैं। बारीक कटी हुई धनिया डाल करके अच्छे तरह से मिला देंगे। और फ्रेंड्स जैसा कि आपको बताई हूँ कि अगर ग्रेवी चाहिए तो यहाँ पर एक से डेढ़ कप पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी सब्ज़ी ग्रेवीदार बनेगी। लेकिन मैं थोड़ा ड्राई बना रही हूँ तो बस आधा कप का ही यूज की हूँ पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि सारे सब्ज़ी भुन चुकी है और पकने में इसको टाइम नहीं लगेगा सीटी लगने पर। तो यहाँ पर कुकर का ढक्कन अब बंद कर देंगे। मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। दो सीटी यहाँ पर ले लेंगे हाई फ्लेम पर। तो जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पर दो सीटी ही लेना है, हाई फ्लेम पे ही ले लें क्योंकि सब्ज़ी पहले से ही पक चुकी है। तो यहाँ पे दो सीटी आ चुकी है और कुकर का ढक्कन ठंडा होने के बाद ही इसको खोलेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी से खुशबू आ रही है और इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है और सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार है। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और आप इस सब्ज़ी को रोटी, पराठे, चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, आलू पत्ता गोभी की झटपट सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बहुत ही इजी तरीके से। तो इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।